नमस्कार, मैं खुशबू सिंह और आप देख रहे हैं UP Live TV. देश का महापर्व चल रहा है, यानी कि लोकसभा चुनाव चल रहा है। तीन चरणों के चुनाव जो हैं वो समाप्त हो चुके हैं, चार और बचे हैं। ऐसे पे कई आरोप प्रत्यारोप का जो दौर है पक्ष विपक्ष में ये जारी है। और इसी कड़ी में इस वक्त हमारे साथ हैं एक ऐसे नेता जो बहुत ही कम उम्र से ही राजनीति में कदम रखती है। जी हाँ, गोरखपुर से बिलोंग करते हैं और कहते हैं कि गोरखपुर के जो लोग होते हैं, जो नेता होते हैं, उनका अहम रोल होता है राजनीति में। वैसे तो ये गोरखपुर स्टूडेंट कहेंगे तो छात्र नेता में काफ़ी नाम किया। उसके बाद इन्होंने बसपा का यानी mayawati जी का पार्टी का हाथ संभाला और फिर आ गए भाजपा में। तो ये थी इनकी जर्नी, लेकिन अभी वो नहीं मिला जो इनका सपना था। सपना अभी दूर है लेकिन नामुमकिन नहीं है। तो बता देते हैं कौन है हमारे साथ। हमारे साथ हैं rajesh pandey जी, जो कि एक जाने माने उद्योगपति हैं lucknow के और इस वक्त हमारे साथ मौजूद हैं। तो सबसे पहले कैसे हैं सर आप?
मैडम बहुत अच्छा।
तो सर मज़ा किस में आ रहा है, उद्योगपति में या फिर राजनीति में?
नहीं, मैं राज, आपको बता दूं, मैं उद्योगपति बाद में हूँ। पहले मैं शुरू से ही छात्र नेता रहा और छात्र नेता के साथ हम शुरू से सामाजिक जीवन जिए। पिछले 25 साल से ज़्यादा हो गया मैं समाज में सामाजिक कार्य करते हुए चल रहा हूँ। आज हम उसी के उस पर जो है चुनाव लड़े और लड़े क्या, मैं समाज में लोगों ने कहा कि समाज में लोगों ने कहा कि आप आइए इस बार विधानसभा लड़िए। तो 2017 में गोरखपुर ग्रामीण से विधानसभा प्रत्याशी रहा और निश्चित तौर पर आज उसी की देन है कि समाज में मेरी एक प्रतिष्ठा है, इज्जत है। लोगों ने आ, वो आज हमें अपने आ, पलकों पर रखा हुआ है, हर कदम पर लोग हमें पूछते हैं। अभी आ, आ, उसके बाद मैं भारतीय जनता पार्टी में आ गया 2017 के बाद, और तब से मैं भारतीय जनता पार्टी का एज ए कार्यकर्ता मैं काम कर रहा हूँ। और आज चुनाव में पूरी तरह से भारतीय जनता पार्टी के साथ लगा हूँ। दिन रात सुबह से लेके रात को 11-12 बजे तक मैं हर समय जनसंपर्क अभियान से लेके नुक्कड़ सभा हर कदम कदम पर करते चल रहा हूँ और केवल निरंतर पार्टी की सेवा कर रहा हूँ।
जी हाँ, जैसा कि मैं खुद देखती रहती हूँ, आप बहुत अपडेटेड हैं और पार्टी के साथ कदम से कदम मिला के चल रहे हैं। आपने बहुत सालों से, जैसे कहा कि 25 सालों से आप जुड़े हुए हैं, राजनीति देख रहे हैं। अब पहले के और अब में कितना बदलाव आपको देखने को मिल रहा है?
पहले राजनीति में ये था कि एकाकी लोग एक लोग को आपने देख लिया तो उसी से हो जाता था। अब सबके साथ, सबके साथ मिलकर करने पर ही सब कुछ होता है। क्योंकि पहले एक समाज के लोगों को लेकर चलते थे कि एक समाज को हमने जोड़ लिया तो हम आगे बढ़ गए। आज क्या है कि हम सर्व समाज को लेकर, खास करके अभी मैं बताना चाहूँगा, भारतीय जनता पार्टी पूरी तरह से सारे समाज के लोग लेकर चल रही है। आज उसी की देन है कि राम मंदिर का निर्माण हुआ। आज लोगों के बीच में जन जन में प्रभु राम बसे हुए हैं और भारतीय जनता पार्टी को लोग अपने सर आंखों पर उठाए हुए हैं। लोगों की मंशा है, लोग चाहते हैं कि आज भारतीय जनता पार्टी माननीय modi जी, माननीय योगी जी का जो नारा है कि अब की बार 400 पार, तो अब जनता खुद ही चिल्ला रही है कि अब की बार 400 पार क्या 450 पार होगा।
आप जब चुनाव लड़े 2017 में बीएसपी से लड़े, फिर आप भाजपा में शामिल हो गए, फिर उसके बाद आप चुनावी मैदान में एज अ प्रत्याशी नहीं उतरे, तो ये इंतज़ार कब तक रहने वाला है?
अब देखिए, पार्टी में हूँ और पार्टी जैसा मुझे दिशा निर्देश देगी वैसा मैं काम करता रहूँगा, क्योंकि पार्टी के द्वारा ही निर्देशित मैं होके काम कर रहा हूँ। जो हमारी पार्टी के ऊपर संगठन के लोग कह रहे हैं उनके द्वारा कहा हुआ ही काम कर रहा हूँ और उनको जब लगेगा कि हम हमें फिर चुनाव लड़ाना चाहिए तो पार्टी का आदेश होगा तो चुनाव लड़ेंगे।
विपक्ष के बारे में आपकी क्या राय है? जैसे अभी भी जिस तरह से वो लगातार modi जी पे वार कर रहे हैं, उनके अस्तित्व पे वार कर रहे हैं, या फिर जो भी उनके बाकी जो लोग हैं उनको लेकर जो वार कर रहे हैं, जगह जगह पे दो चरणों के, तीन चरणों के चुनाव समाप्त हो चुके हैं, वोटिंग परसेंटेज जो कम है उसकी जिम्मेदार भी वो उन्हीं को बता रहे हैं, तो इसको आप किस तरह से देखते हैं?
आपको मैं बता दूं, जो वोट पड़ रहे हैं वो निश्चित तौर पर भारतीय जनता पार्टी के पक्ष में वोट पड़ रहे हैं और जो विपक्ष है, विपक्ष के पास कोई आधार नहीं है। अभी आपको बताऊं, मैं lucknow की बात बता रहा हूं, पहले यहाँ पर प्रत्याशी थे रविदास मेहरोत्रा, वो पिछले छः महीना चले, फिर उसके डॉक्टर आशुतोष वर्मा आ गए, वो रोज़ प्रत्याशी बदल रहे हैं। वह कुछ यूट्यूबरों के माध्यम से केवल अपने आप को हाइक कर रहे थे, आज वो भी हाँफ रहे हैं, वो भी परेशान है कि हम कहाँ से क्या चलेगा। आज उनकी स्थितियाँ दिन प्रतिदिन वो गिरती चली जा रही है। उनको आम जनता ये कभी वोट देना पसंद नहीं कर रहा है, क्योंकि उनको लो, लोगों ने जान लिया है ये केवल लुभावनी बातें कर सकते हैं, लोगों को गुमराह कर सकते हैं और कुछ नहीं। क्योंकि माननीय modi जी, माननीय योगी जी आज प्रदेश को और देश को सबसे उच्च स्तर पर ले गए हैं और हमारे modi जी जो विश्व के सबसे बड़े नेता बन के उभरे हैं, वह then है यहाँ की जनता।
जिस तरह से इस बार mayawati जी ने ऐलान किया कि मैं किसी भी पार्टी से गठबंधन नहीं करूंगी, उसके बाद से उन पर लगा कि विपक्ष ने उंगली उठाई कि वो bjp की प्लान बी हैं, मतलब एक तरह से bjp को सपोर्ट कर रही हैं। फिर उसके बाद उन्होंने अपने भतीजे को उस पद से हटा दिया। मैं बात कर रही हूँ आकाश आनंद जी की, कि क्योंकि वो bjp के खिलाफ काफ़ी उग्र करके भाषण दे रहे थे, तो आपको लगता है क्योंकि वो bjp के खिलाफ थे इसलिए हटा दिया गया, जो विपक्ष के आरोप है वो सही है?
ऐसा नहीं है, वह अभी युवा हैं और उनके अंदर आक्रामकता ज़्यादा है, लेकिन उनके अंदर समझ नहीं है। अभी जब एक समझ हो कि कोई राजनेता जो होता है समझ होकर कोई काम करता है तो लोगों के बीच में आगे बढ़कर वो, वो, वो सही बातों को रखता है, लेकिन उनके अंदर अभी समझ नहीं है, उनको अंदर परिपक्वता नहीं, इसीलिए बहन mayawati जी ने उनको अपने पद से हटाया होगा, यही कारण होगा।
चलिए, बहुत बहुत धन्यवाद। तो अभी हम लोगों ने बात किया इनसे, rajesh pandey जी से, जिन्होंने अपना राय दिया। खैर, इनसे जुड़े और भी अपडेट्स आपको मिलते रहेंगे यहीं पे, तो बस बने रहिए हमारे साथ और देखते रहिए UP live TV. Camera person Raman के साथ मैं खुशबू सिंह, lucknow.